गाइज अब आने वाले हैं बारिश के दिन और आपको तो पता ही है कि बारिश के दिनों में सबसे बड़ी समस्या यही होती है कि जैसे ही थोड़ी बहुत बारिश आती है, थोड़ी बहुत हवा चलती है, बिजली एकदम से पूरी गायब हो जाती है। और ये जो हवा चलना या फिर बारिश का आना, ये तभी होता है रात के समय पे ही। दिन में तो ये ज़्यादा दिक्कत नहीं देता, रात में ये होता है। और रात में अगर समझो लाइट चली गई तो घर में कुछ भी नहीं दिखता। फिर एक ही ऑप्शन बचता है कि एक तो इन्वर्टर ख़रीद लो या फिर दूसरा जो इमरजेंसी बल्ब है उसको ख़रीद लो। लेकिन दोनों भी हमारे लिए काफ़ी महंगे। अगर हम एक इमरजेंसी बल्ब ख़रीद भी लेते तो काफ़ी महंगा आता है और उसको ख़रीदने के बाद भी इतना महंगा पैसे देने के बाद भी वो ज़्यादा दिन तक चल नहीं पाता, काफ़ी जल्दी ख़राब हो जाता है। तो उसके लिए आज की इस वीडियो के अंदर हम एक पुराना जो एलईडी बल्ब होता है उससे एक ऐसा इन्वर्टर बल्ब बनाने वाले हैं जिसको अगर आप बना लेते हो तो वो सालों साल तक चलेगा, कभी ख़राब नहीं होगा। तो चलो इस तरीके का एक इन्वर्टर बल्ब को बनाना शुरू करते हैं। लेकिन आपसे सिर्फ एक ही रिक्वेस्ट है, भाई मैं आपके लिए इतनी ज़्यादा मेहनत करता हूँ, इतना रिसर्च करता हूँ, इतने बढ़िया वीडियो बनाता हूँ और आप एक लाइक नहीं कर सकते। तो चलो जल्दी से जल्दी इस वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और इस तरीके के प्रोजेक्ट आपको देखना पसंद है क्या, ये चीज़ आप मुझे कमेंट करके बताइएगा। तो चलो जल्दी से शुरू करते हैं आज का प्रोजेक्ट। गाइज यहाँ पे इस इन्वर्टर बल्ब को बनाने के लिए आपको इस टाइप का कोई भी एक एलईडी बल्ब ले लेना है। इस टाइप का मतलब ऐसा ना समझो कि सिर्फ यही बल्ब लेना है। आप आपके घर में 9 वाट का, 7 वाट का, 5 वाट का, 10 वाट का, 20 वाट का जो भी बल्ब पड़ा हुआ हो ख़राब, उसका यूज़ कर सकते हो। ये जो बल्ब है इसको मैंने कबाड़ से लाया है। ये कबाड़ वाले ने मुझे सिर्फ और सिर्फ 5 रुपये के अंदर दिया है। तो अगर आपके भी घर में नहीं पड़ा हुआ तो आप कबाड़ की शॉप में जाकर ले आ सकते हो, काफ़ी ज़्यादा आपको ईजिली मिल जाएगा। तो अब सबसे पहले हमें इस बल्ब को खोल लेना है। तो देखो इसको इस तरीके से खोलने के बाद ये भाई क्या इसका निकल गया। तो देखो ये इसकी एम सी पी सी बी निकल के बाहर आ गई। इसकी वायरें जो है ना वो पहले ही टूट चुकी है। आप देख सकते हो कि इन वायरों की कंडीशन क्या हो रखी है, मतलब हीट होके ये जो है काफ़ी ज़्यादा ख़राब हो चुकी है। देखो इस तरीके से अगर मैं बेंड करता हूँ तो ये वायर ही यहाँ से टूट जा रहा है। देखो इस तरीके से, इसकी वजह से यहाँ से भी देखो ये भी वायर टूट गया, ऐसे देखो ये वायर टूट रहे हैं। तो अब ये जो पीसीबी है वैसे हमें इसकी कोई ज़रूरत नहीं है क्योंकि इसके सारे एलईडीज़ जो है वो ख़राब हो चुके हैं, ये पूरी की पूरी पीसीबी ही ख़राब हो चुकी है। हमें ज़रूरत है सिर्फ ये जो बॉडी है, ये जो बाहर की चीज़ है इसकी ही। उसके बाद हमें एक इस टाइप की पीसीबी का पीवीसी का शीट का टुकड़ा कट कर लेना है। तो पीवीसी की शीट कैसे बनाई जाती है वो तो आपको पता ही होगा। पीवीसी पाइप को बीच में से कट करके गैस पे गर्म करके फ्लैट सरफेस पे ठंडा कर दिया जाता है। उसके बाद मैंने ऐसी शीट कट कर ली और उसके अंदर यहाँ पे कुछ छेद कर दिए। तो टोटल यहाँ पे मैंने 14 छेद किए क्योंकि इसके अंदर मैं 7 एलईडी लगाने वाला हूँ हाफ हाफ वेट के अंदर, जो कि काफ़ी ज़्यादा पावरफुल होते हैं। मैं आपको दिखाऊंगा आगे कि कौन से एलईडी लगाने वाला हूँ, लेकिन उससे पहले आपको बता देता हूँ कि ये जो शीट है इसका आपको नाप कैसे लेना है जिससे कि आप इजीली इसको कट कर सको। तो देखो आपको करना क्या है कि ये जो हमने इसमें से M C P C B ये जो भी कुछ है ये इस लाइट में से निकाला था उसको सबसे पहले लेना है और जो पीवीसी की बड़ी सी शीट है हमारी उसके ऊपर ऐसे रखना है और चारों साइड से मार्किंग मार्कर से मार्किंग कर लेना है। उसके बाद उसी जैसा इसको कट कर देना है जिससे कि ये पीस जो है इजीली आपका तैयार हो जाएगा। तो चलो अब चलते हैं कि इसके अंदर हम कौन से वाले एलईडी लगाने वाले हैं। इसके अंदर मैं यूज करने वाला हूँ ये वाले एलईडी। तो ये एलईडी आपको तो पता ही है, ये शायद इनको मटका एलईडी बोला जाता है। आप इन एलईडी को क्या बोलते हो मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना। तो देखो ये जो एलईडी है ये काफ़ी काफ़ी ज़्यादा ब्राइट होते हैं और फोर होल्ट से लेके फाइव होल्ट तक काफ़ी इजीली चल जाते और काफ़ी ज़्यादा अच्छे से रोशनी प्रोवाइड करते हैं। तो ये जो एलईडी है आपको ऑनलाइन शायद से दो से तीन रुपये का एक एक मिल जाएगा या फिर ऑफलाइन कितने का मिलता मुझे कोई आइडिया नहीं है, क्योंकि ये जो सारे एलईडीज़ है इनको मैंने कबाड़ में से ही लाया है। कबाड़ के अंदर से मैंने एक Emergency light परचेस किया था सिर्फ दस रुपये के अंदर, उसके अंदर मुझे ये सारे एलईडी मिल गए थे। तो देखो सभी एलईडी को मैंने टेस्ट कर लिया है पूरी तरीके से ओके, और इनके जो टांगे है वो काफ़ी ज़्यादा लंबी थी तो उनको मैंने अपने साइज के अकॉर्डिंग यहाँ पे कट कर दिया है। तो चलो अब जल्दी से ये जो सब एलईडी है इनको हमने जो पहले पीवीसी की डिस्क कट की थी उसके ऊपर फिट करते हैं। इन एलईडी को हमें इसके अंदर कैसे फिट करना है वो भी मैं आपको बता देता हूँ, क्योंकि ये जानना काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। देखो ये एलईडी की दोनों जो टांगे थी उनको तो हमने कट कर दिया है, तो अब आप इसका पॉजिटिव निगेटिव कैसे समझोगे? तो देखो एलईडी को अगर आप ध्यान से देखोगे तो आपको एक छोटा हिस्सा नज़र आएगा और एक बड़ा हिस्सा नज़र आएगा। तो जो बड़ा हिस्सा है उसी के साथ में यहाँ पे आपका ये जो येलो वाला डॉट है ये कनेक्टेड होता है। तो ये बड़ा हिस्सा जो है ये निगेटिव होता है और ये जो छोटा हिस्सा है जो कि इस वाली टांग के साथ जुड़ा हुआ है तो ये पॉजिटिव है। तो अब हमें क्या करना है कि सारे जो एलईडीज़ है उनके पॉजिटिव कनेक्शन जो है वो बाहर की साइड में छोड़ने हैं, मतलब ये इस साइड में, दूसरे का इस साइड में, तीसरे का इस साइड में, ऐसे हमें सभी एलईडीज़ को कनेक्ट करना है, जिससे कि पैरेलल में कनेक्ट करने के बाद ईजिली हमें मतलब पैरेलल में कनेक्ट करने में कोई दिक्कत ना आए। तो चलो मैं जल्दी से एक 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 करके सारे जो एलईडीज़ है उनको यहाँ पे चिपका लेता हूँ, और जब तक मैं इन एलईडीज़ को चिपका रहा हूँ तब तक यार मुझे कुछ भी नहीं सुनना, आप बस वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, क्योंकि यार आप वीडियो देख लेते हो और लाइक नहीं करते, दिल को काफ़ी बुरा लगता है यार। तो चलो अभी के अभी वीडियो को लाइक कर दो, मैं सारे एलईडीज़ को लगाना शुरू कर देता हूँ। गाइज यहाँ पे मैंने सभी एलईडीज़ को अच्छे से चिपका दिया है। अब मैं क्या करता हूँ कि नीचे से जो सभी एलईडीज़ है उनको पॉजिटिव एक साथ और जो निगेटिव है उनको एक साथ कनेक्ट कर लेता हूँ, और उसके बाद आपको दिखाता हूँ कि मैंने कैसे कनेक्शन किए। कनेक्शन एकदम हलवा है, काफ़ी ज़्यादा ईजी है, आपके समझ में आ ही जाएंगे, बस लाइक हो जाना चाहिए। तो चलो मैं जल्दी से तो गाइज़ ये मैंने पूरी तरीके से कंप्लीट कर दिए। आप देख सकते हो नीचे की साइड से मैंने सारे कनेक्शन कर दिए। मैंने बोला था ना कि कनेक्शन एकदम हलवा है, तो देखो कुछ भी नहीं है। सभी जो एलईडीज़ है उनकी पॉजिटिव हमने बाहर की साइड में रखी थी, तो एक तार के ज़रिए सभी एलईडीज़ को जोड़ दिया और ये एक रेड कलर का वायर डाल के ये जो बीच में का एलईडी है इसको भी पॉजिटिव दे दिया। और उसके बाद निगेटिव का जो तार है वो यहाँ से सीधा जाके सारे जो एलईडीज है उनको निगेटिव वाले के साथ लग गया। बस इतने ही कनेक्शन इसमें थे, इससे बढ़िया कोई भी कनेक्शन नहीं थे। तो गाइज़ अगर ये कनेक्शन आपके समझ में आ गए हैं तो आप वीडियो को ज़रूर से लाइक कर दोगे। अगर आपने वीडियो को लाइक किया तो मैं समझ जाऊँगा कि आपको ये कनेक्शन समझ में आ गए हैं। तो चलो अब करते हैं नेक्स्ट काम। अब यहाँ पे हमें ये एलईडी का ऊपर का जो हिस्सा है ये लेना है और इसके अंदर क्या करना है कि ये जो दोनों वायर है इनको निकाल देनी है और इनकी जगह पे नई इस तरीके की दो वायरें लगा देनी है। ये नई इसलिए लगानी है, वैसे ये भी चल जाती, लेकिन ये जो वायर है काफ़ी चीप क्वालिटी की है, लोहे की वायर है, मतलब एल्यूमिनियम भी नहीं है, कॉपर भी नहीं है, लोहे की वायर है। और उसके साथ साथ ये देखो ये टूट भी रही है इस तरीके से, मतलब ये काफ़ी ख़राब हो चुकी है। तो हम यहाँ पे सोल्डरिंग आयरन लगा के यहाँ पे छेद जो है उनको खुला कर लेते और उसके साथ साथ ये जो दोनों वायर है उनको यहाँ पे बीच में जो है सोल्डर कर लेते। देख सकते हो कि यहाँ पे मैंने ये जो दोनों वायरें थी इनको लगा दिया है। अब ये जो ब्लैक वाली है उसको हमें यहाँ पे निगेटिव के साथ सोल्डर कर देनी है और ये जो रेड वाली है इसको यहाँ पे सोल्डर करो या फिर यहाँ पे पॉजिटिव में। तो चलो मैं जल्दी से इनको यहाँ पे सोल्डर कर।
तो गाइस अब
इसके बाद ये जो शीट है, ये जो हमारा मतलब लाइट का सेक्शन है, इसको हम यहाँ पे इस तरीके से जो स्क्रूज है इनके ज़रिए फिट कर देते हैं। तो ये स्क्रू मुझे नहीं मिले क्योंकि ये कबाड़ में से लाया था, तो ये मैंने मेरे मेरे खरीदे हैं। तो चलो इसको यहाँ पे लगा देते हैं। तो गाइज़ अब ये जो ऊपर का डिफ्यूज़र है इसको फिट कर देते और अब हमारा जो 3.7 वोल्ट के ऊपर चलने वाला बल्ब था वो पूरी तरीके से रेडी हो चुका है। लेकिन इसको यहाँ पे हम ऐसे तो नहीं चला सकते, तो यहाँ पे दो वायरें लगानी पड़ेगी। तो इसको वायर के लिए यूज़ कर रहा हूँ मैं इस तरीके के पुरानी जो ख़राब हमारी यूएसबी डाटा केबल आती है ये, तो इसको मैं दोनों साइड से कट कर लेता हूँ और एक साइड की इसके अंदर की जो वायर है उनको यहाँ पे सोल्डर कर देता हूँ। उसके बाद यहाँ पे हम बैटरी लगाएंगे और इसको चलाएंगे। वैसे आप यहाँ पे यूएसबी केबल भी रहने दे सकते हैं और इसको सीधा पावर बैंक से चला सकते हो, लेकिन मेरा कुछ अलग प्लान है तो मैं यहाँ पे दोनों वायरों को कट करके सीधा ही यहाँ पे इसमें की वायरों को सोल्डर कर देता हूँ। मैंने वायर को सोल्डर कर दिया है और अब हमारा बल्ब पूरी तरीके से रेडी हो चुका है। तो अब आपको इस तरीके की कोई भी 3.7 वोल्ट की बैटरी या फिर जो लेड एसिड बैटरी आती है 4 वोल्ट की, उसका भी आप यूज़ कर सकते हो। तो चलो मैं इसके साथ आपको इस बल्ब को कनेक्ट करवा के दिखा देता हूँ। तो ये देखो, ये लगा दी यहाँ पे पॉजिटिव, बस आपको पॉजिटिव निगेटिव का ख्याल रखना है वरना बल्ब नहीं जलेगा। तो ये लगा दी निगेटिव और आप देख सकते हो भाई कि हमारा बल्ब जो है वो कितना ज़्यादा ब्राइट जल रहा है। वैसे स्टूडियो के अंदर काफ़ी ज़्यादा लाइट्स लगा रखी है कैमरा को लाइट कैप्चर करने के लिए, लेकिन फिर भी ये ब्राइट जल रहा है। तो चलो अब मैं जल्दी से जो स्टूडियो की सारी लाइट्स है उनको ऑफ कर देता हूँ और आपको इसका जो लाइट है वो दिखा देता हूँ। तो गाइज़ देखो, मैंने स्टूडियो की लाइट्स ऑफ कर दिए और आप देख सकते हो कि इसके अंदर अभी कितना ज़्यादा लाइट आ रहा है। वैसे कैमरा के अंदर आपको उतना ज़्यादा भी नहीं दिख रहा होगा क्योंकि कैमरा को काफ़ी ज़्यादा लाइट लगता है तभी वो अच्छे से देख पाता है। तो ये जो लाइट है अगर आप अंधेरे के अंदर रात के समय पे जलाते हो ना तो आपके एक जो रूम है उसके अंदर पूरा उजाला छा जाएगा, इतना ये लाइट है मतलब, और जल्दी ख़राब भी नहीं होगा। तो ये काफ़ी अच्छे से यहाँ पे वर्क कर रहा है हमारा लाइट। तो चलो मैं स्टूडियो के लाइट जल्दी से ऑन कर देता हूँ।
तो गाइज़ आपने तो देखा कि हमारा जो बल्ब है वो अच्छे से वर्क कर रहा है, लेकिन देखो भाई हर बार तो हम यहाँ पे इस तरीके से वायरें लगाना, खोलना, वायरें लगाना, ये दिक्कत, और उसके बाद ये बैटरी जो है वो डिस्चार्ज होने के बाद इसको फिर से चार्ज पे लगाना और फिर से सोल्डर करना, ये इतनी झमेलेबाजी तो हम नहीं करेंगे। तो हम क्या करेंगे कि जो नेक्स्ट वीडियो आने वाली नहीं संडे को आएगी, मतलब अगली संडे को, उस वीडियो के अंदर ये जो बल्ब है इसके लिए इन्वर्टर बनाएंगे, जिसके अंदर ऐसे दो तीन बल्ब आप चला सकते हो और वो भी आपको सात आठ घंटे का बैकअप देगा। इसका मैं खास ख्याल रखने वाला हूँ। और उसके साथ साथ उसमें काफ़ी ज़्यादा स्पेशल फीचर होने वाले, चार्जिंग वगैरह सब कुछ होगा, सीधा 220 वोल्ट से चार्जिंग होगा। और उसके साथ साथ वो जो है काफ़ी बढ़िया सा फुल्ली ऑटोमेटिक इन्वर्टर हम बनाने वाले हैं। तो उसके लिए आप चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा और इस वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। और आपको ये जो बल्ब है ये कैसा लगा और ये आपके बनाने के बाद काम में आएगा कि नहीं, ये भी आप मुझे कॉमेंट करके बताइएगा। तो चलो मैं मिलता हूँ आपको नेक्स्ट वीडियो में इसके इन्वर्टर के मेकिंग के साथ। तब तक के लिए बाय।